Punjab Kesari Navodaya times, मैं हूं आपके साथ संदेश औलक शर्मा और बहुत ही जल्द आपके स्मार्टफोन, स्मार्ट टीवीज, आईपैड्स, बहुत सारे गैजेट्स जो भी आपके पास है ना, उन पर एक अलग से चमक आने वाली है और जिनकी वजह से ये चमक आएगी वही तो है हमारे खास मेहमान Paramvir Singh Cheema, जिनकी वेब सीरीज चमक सोनी लिव पर रिलीज होने वाली है, जो बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाली है और आपको बहुत ज़्यादा एंटरटेन करने वाली है। तो चलिए करते हैं उनका स्वागत और जानते हैं इससे जुड़ी हुई ढेर सारी बातें। Welcome to Punjab Kesari Navodaya Times, कैसे हैं आप?
Thank you so much ma'am, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो?
मैं भी बिल्कुल ठीक। और मैंने जैसे आपको बता रही थी ना अभी, मुझे लग ही नहीं रहा, सच्ची बाय गॉड लग ही नहीं रहा कि ये वही काला है।
हाँ हाँ, मुझे सामने से जो मिलता है वो देखने के बाद सामने से भी नहीं पहचानता, आप तो तब भी स्क्रीन पे देख रहे हो। <laughs>
हाँ, तो कितना टाइम लगा आपको अ, काला बनने में वैसे? मेकअप वाइज कितना टाइम लगा? करेक्टर की बाद में बात, मेकअप वाइज कितना टाइम लगा?
हाँ। यार अ, पहले ऐसा था कि मुझे छह महीने लगे कम से कम। पहले तो बाल लंबे करने थे क्योंकि मैंने कभी लंबे बाल रखे नहीं थे।
हाँ।
जैसे मैं नॉर्मल बाल रखता, जैसे पंजाब के लड़के रखते हैं छोटे बाल, टाइट कपड़े, वैसे कपड़े पहनता था मैं।
अच्छा। हम्म
तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था मैं बाल लंबे कर सकता हूँ। तो जब मुझे बताया कि कैरेक्टर के बाल लंबे होंगे, मैंने कहा यार लंबे तो होंगे बट मैं लंबे कैरी कर पाऊंगा भी या नहीं, क्योंकि कैरी करना अभी बहुत बड़ा टास्क है। तो छह महीने लगा के मैंने, क्योंकि जब लुक टेस्ट हुआ था हमारा तब मेरे एक्सटेंशन लगाए थे, एक दो तीन चार पाँच छह।
हम्म
और मैंने कहा इतनी गर्मी में मैं ऐसे शूट नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मुझे परफॉर्मेंस देनी है।
हम्म
तो तो फिर मैंने कहा कि सर अपने पास टाइम कितना है, बोले अपने पास तीन चार महीने है।
हम्म हम्म
तो मैंने बाल लंबे करने स्टार्ट किए, लोड ऑयलिंग की बालों की, आंवला खाना शुरू किया। उसके बाद अ, थोड़ा टैन, क्योंकि काला काला है, काला गोरा नहीं हो सकता, काला का, काला का डार्क कॉम्प्लेक्शन है।
हम्म, हाँ
सबसे बड़ा जब मैं ऑफिस रोहित सर को बोले यार तू तो बहुत फेयर है।
हाँ।
मैंने कहा फिर कहते टैन करना पड़ेगा।
हम्म
तो मेकअप से तो टैन किया और मैं खुद भी काफी धूप में बैठने लग गया था जितना टाइम मिलता था।
हम्म
फिर एक टाइम पे मैंने सोचा यार ऐसे मैं लाइफ लंबे टाइम तक तो धूप में बैठ नहीं सकता, काम भी करना है, तो मेकअप ही करना पड़ेगा। फिर हमने टोन डिसाइड किया, मैंने अपने मेकअप आर्टिस्ट के साथ बुला के घर पे, भाई कौन सा टोन लगाएगा, N G one N G two, और फाइंड आउट किया कि ये ना लगे ना कि जानबूझ के किया है, नेचुरल लगना चाहिए।
हम्म
और आपने मुझे कहा आपने चार एपिसोड देख ली है तो आपको नेचुरल लगा होगा।
हम्म हम्म हम्म। नहीं नहीं, जब मैंने आपके देखे ना, ये देखा ना, चमक देखी, तो मैं देखते देखते ना मैंने सबसे पहले ना सर्च किया आपको, इंस्टा पे देखा मैंने, तो मैंने इंस्टा पे देख के मैंने कहा, ये सच्ची वही लड़का है।
हाँ
मैं यही मेरे माइंड से ना पहली बात यही थी कि ये यही है।
हाँ।
मतलब इतना ज्यादा चेंज ना, आपका मेकअप आर्टिस्ट भी कमाल का और आप तो बहुत ही कमाल लग रहे हो, क्योंकि आपकी Acting हर चीज, मतलब जितना आप उस करेक्टर में अंदर घुसे हुए हो ना, मतलब लग ही नहीं रहा कि मैं उस काले से बात कर रही हूँ, सोचो।
हम्म। Thank you.
अरे वाह यार, ये तो खुश कर दिया आपने मुझे बोल के। मैं ये सुनना चाह रहा था किसी से, क्योंकि अपने बंदे बहुत तारीफ करते हैं, बट आपसे आप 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 लोग आप लोग रिव्यू लिखते हो तो आपसे जो तारीफ आती है that is very genuine, क्योंकि हर किसी का अच्छा रिव्यू लिखते नहीं हो, बहुत कम रिव्यूज होते हैं जो अच्छे मिले।
हम्म। नहीं नहीं, ये सच्ची है। और ये मैं हम्म
तो आपसे आ रहा है तो जैसे फर्स्ट टाइम बात भी कर रहे हैं, पहले कभी हमारी बात भी नहीं हुई, तो वो लगता है कि हाँ चल थोड़ा बहुत अच्छा किया होगा मैंने यार।
हम्म। और मैं रिव्यूज में लिखूंगी, ये सच्ची बता रही हूँ मैं, बहुत शानदार करेक्टर है आपका।
हाँ बस।
तो जिस तरह से आप मेंटली कैसे प्रिपेयर हुए काला बनने के लिए, मतलब क्योंकि काला एक थोड़ा सा अलग टाइप का करेक्टर है, आम लड़के जैसा काला तो है नहीं है, कुछ अलग सा है, है ना?
हाँ नहीं नहीं हाँ हाँ।
तो कितना मेंटली कितना टाइम लगा आपको?
मेंटली मुझे दिन ब दिन मैं घुसता गया शूट के बाद भी, धीरे धीरे जब शूट स्टार्ट हुआ तब मतलब स्टार्टिंग में मुझे ऐसा हुआ कि काला बहुत डिस्टॉर्टेड था कैरेक्टर है उसका, अपने स्टिग्मास है लाइफ में, अपने डीमंस हैं, ट्रॉमेटाइज कैरेक्टर है बेसिकली।
हम्म।
तो वो जानने के लिए, क्योंकि मैं लाइफ मैं मैं हैप्पी को लकी हूँ, मैं खुश ही रहता हूँ मोस्टली, कभी कभी गुस्सा आ जाता है, बस वो गुस्सा ही आता है, बीच वाले इमोशन या, या खुश या गुस्सा, सैडनेस वैडनेस कमी आती है मेरे को।
हम्म। हम्म।
तो जब मुझे इसका काले का पता चला तो मैंने कहा सबसे पहले तो यार इसकी ढूंढना पड़ेगा मुझे कि कहाँ से इतनी फ्रस्ट्रेशंस आ रही हैं, रीजंस क्या हैं।
हम्म।
स्टोरी जैसे स्टार्ट होती है आपने देखी होगी, वो कनाडा स्टार्ट होती है, तो उसके पहले जब बचपन टीजर में दिखाया गया बचपन में काला अपने चाचा इसको लेके चला गया कनाडा, तो उसके बीच में उसकी पूरी जर्नी बनाई मैंने लिख लिख के, सोच सोच के मैंने कि मैं थोड़ी थोड़ा ड्राइंग भी करता हूँ, मैं स्केचेस बनाए, ऐसा दिखता होगा, ऐसा बड़ा हुआ।
कनाडा से। हम्म। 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 हम्म।
तो पहले हमने सोचा कि काला गाना क्यों लिखता है, तो मैंने ये सोचा पहले लिखने से स्टार्ट किया होगा, क्योंकि जब आप जब आपके अंदर दर्द बहुत भर जाए ना, तो वो को, उसको लिख के निकालना पड़ता है।
हम्म।
मुझे लगता है कि या किसी ना किसी तरह से निकालता है हर इंसान, तो काला लिख के निकालता था। तो फिर मैंने कहा एक दिन सर इसने गाना गाया होगा और रिलीज फील हुआ होगा कि यार ये तो अच्छा जो मुझे थिएटर करके रियल लाइफ में मिल- मिला था, जो परम को थिएटर करके रियल लाइफ में रिलीज मिला था, वो काले को गाना गा के रिलीज मिला, ये मैंने सोचा।
हम्म। गाना गा। हम्म।
हाँ, तो फिर वो बनाया। फिर जैसे बचपन रहा, गुरुद्वारे में पला बड़ा हुआ, बापू ट्रक ड्राइवर है, वो छोड़ के चला जाता है गुरुद्वारे में, वहां पे कैसी परवरिश हुई, लोगों के साथ ज्यादा घुलता मिलता नहीं है, शांत सा कैरेक्टर है, मकसद नहीं मिल रहा लाइफ में, मोटिव नहीं मिल रहा लाइफ में, क्या करना है, बाप भी बोल रहा है तो कुछ करता नहीं है, जो सब जो हम सबके घर वाले बोलते हैं, तुझे कुछ नहीं करते, वेले हो, निकम्मे हो, मैनू तो बहुत सुनने मिला है।
हम्म।
तो उसके बाद भी यही बोलता रहता है उसको, तो वो मोटिव मिलना है।
हम्म।
फिर जब वो इंडिया आता है और मोटिव मिलता है, तो फिर उसके बाद वो दिखता है कि कितना प्रिपेयर्ड है वो बंदा, कैसा है।
हम्म।
तो मुझे अपने आप को बहुत प्रिपेयर्ड करना पड़ा। मैं घर वालों से काफी देर कट लिया था। मेरे पापा भी एक दिन बोल रहे थे, कहते मैं बात नहीं करता था घर पे ज्यादा, पापा बोले यार कैरेक्टर दे विच है, तो वो मुझे अच्छा लगा सुन के। मैंने कहा हाँ चलो, they are understanding की what I am trying to say. तो मैं अपना अकेला रहने लग गया था, दोस्त भी कम कर दिए थे, बिल्कुल कट ऑफ हो गया था। बाहर जाता छोटी छोटी बात पे स्नैप करता था कई बारी मैं, तो वो मुझे बोलते थे ये क्या हो रहा है, मैं बोलता मुझे नहीं पता क्या हो रहा है। फिर जब शूट स्टार्ट हुआ तो वो आई थिंक फर्स्ट डे से लेके जब दस दिन तक तो मैं इन द जोन था। रोज शूट जैसे ही मेरी आंखों में सुरमा डलता था ना, मतलब मैं सेट पे आया करता था, सब लोग मुझे बहुत खुशी से बुलाया करते थे जब मैं आया करता था।
हम्म।
मैं भी बहुत खुश, हाँ जी हाँ जी आ गए जी, शूट स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ठीक है। The time I used to get ready, जैसे ही सुरमा आंखों में गया, बाल बने, उसके बाद मैं मेरी वैनिटी में कोई एडी भी नहीं घुसता था बिना पूछे। वो बोलता था कि अंदर नहीं जाना अभी, वो ऐसा जोन था। वो वो अंदर अंदर घुसने से डरने, हाँ हाँ, वो अंदर घुसने से डरते थे।
काला बन जाता, परम काला बन जाता था फिर।
वो बोलते थे सर हम आप, आपके पास नहीं आ सकते। तो मुझे लगता था हाँ ठीक है, इट्स वर्किंग। ऐसा था।
लेकिन सच में अ, सच में बहुत मुझे आपसे ना बात करके सच्ची बड़ा अच्छा लग रहा है। तो काला है ना जो, काला तो बहुत अच्छा सिंगर भी है है ना?
थैंक यू। हम्म।
रैपर भी है, बहुत टैलेंटेड है।
हाँ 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 हाँ।
तो परम में वो है सिंगिंग वाला है, वो सिंगिंग करते हैं परम।
सिंगिंग में अ, बचपन में बाथरूम सिंगर था। और पंजाब में आप जानते हो हर बंदा सिंगर गाने गांदा है, जिन्हों गाने मिलते हो गांदा है।
हम्म,
तो बचपन में मैं थोड़े बहुत गाया करता था। मुझे स्कूल में पनिशमेंट दिया करती थी, पता नहीं एक मेरी मैडम थी जट्टी, हम उसको बोलते थे, उसका छोटा नाम जट्टी था, मैं नाम नहीं पूरा लूंगा। वो मुझे हर बार ही पता नहीं तू गाला गाना गा, तू गाना गा। मैं गिप्पी गरेवाल के, और मैं गिप्पी का गाना ही गाया करता था सच में। फुलकारी गाना है, पावे फुलकारी ते बेल बूटियां मित्रां दे चादरे ते पा दे मोरनी।
हाँ। नहीं नहीं, गा, गा, गा के तो सुनाओ जरा।
<laughs>
का, काला बन के, काला बन जो।
नहीं नहीं, मैं परमवीर बन के गाना हुण, इकदम इकदम नहीं ਬਣਿਆ ਜਾਂਦਾ।
चलो ठीक है। हाँ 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 हाँ, पर बन के।
ਰੂਪ ਦੀ ਏ ਹੱਟੀਏ ਨੀ, ਦਾਰੂ ਦੀ ਏ ਪੱਟੀਏ ਨੀ, ਡਾਹ ਕੇ ਮੰਜੀ ਬੈਠ ਜਾਵੇਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਜੱਟੀਏ ਨੀ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਸੱਡਾ ਕੱਢਦੀ, ਗੋਰੇ ਗੋਰੇ ਮੁਖ ਤੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਡੋਰ ਨੀ, ਪਾਵੇ ਫੁੱਲਕਾਰੀ ਉੱਤੇ ਬੇਲ ਬੂਟੀਆਂ, ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਚਾਦਰੇ ਤੇ ਪਾ ਦੇ ਮੋਰਨੀ, ਹਾਏ ਪਾਵੇ ਫੁੱਲਕਾਰੀ ਉੱਤੇ ਬੇਲ ਬੂਟੀਆਂ, ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਚਾਦਰੇ ਤੇ ਪਾ ਦੇ ਮੋਰਨੀ। ये गाना गाया करता था मैं बहुत।
बहुत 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 ही ज्यादा सुना है मैंने भी ये गाना ना, बहुत ही सुंदर है।
हाँ
और आप आप सच में आप काला से इस मामले में भी मिलते हो, क्योंकि काला भी बहुत अच्छा और आप भी बहुत अच्छा गाते हो।
हाँ।
अच्छा, गिप्पी गरेवाल के, गिप्पी गरेवाल के गाने गाते थे आप, है ना?
<laughs> मैं ट्राई कर।
तो गिप्पी गरेवाल इसमें अ, आपके फादर का रोल प्ले कर रहे हैं ना?
हाँ।
तो आपने उनके साथ स्क्रीन शेयर की है या उनका तो वैसे उतना सा ही रोल है ना, थोड़ा बहुत मिले हो सेट पे?
हम्म हम्म। स्क्रीन नहीं, स्क्रीन सेट पे एक दिन मिला था मैं। तो ऐसे हुआ, वो अपनी वैनिटी से निकले तो मैं बाहर खड़ा था।
हम्म
मैंने कहा यार गिप्पी गरेवाल को चलो देखते हैं क्या मिल लेंगे।
हम्म
और उस दिन मेरे पापा और मेरे बहन भी, मेरी लाइफ में पापा और बहन पहली बार सेट पे हैं, उस दिन गिप्पी भी सेट पे था। तो वो वैनिटी से निकले तो मैं बाहर खड़ा था, तो उन्होंने मुझे बस एक बार ही लुक दे के एक टाइम में फिर एक नॉट सा किया।
हम्म
तो तब मैं बिना मेकअप के, बिना हेयर एंड ऑल के ऐसे नॉर्मल खड़ा था अपना। परमवीर वाज स्टैंडिंग देयर। फिर उनका शूट चल रहा था, तो मैं सेट पे गया, तो उन्होंने मुझे दूसरी लुक दी दोबारा।
हम्म।
तो मैंने कहा हाँ, बस ये था, बात नहीं हुई।
अच्छा, इसमें तो वैसे भी कितने सारे सिंगर हैं, मीका सिंह भी है और अ, कितने स- आकाशा भी है, है ना, मलकीत सिंह भी है।
हाँ जी, मलकीत सिंह।
तो अ, कैसा था माहौल, कैसा था शूटिंग का?
हाँ जी।
क्योंकि सिंगर इतने सारे, एमसी स्क्वायर भी है, है ना, जिनके साथ आपका रैप बैटल दिखाया गया है, तो इतने सारे सिंगर शूट पे होते थे, सेट पे होते थे, तो माहौल कैसा था शूटिंग?
हम्म, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। बहुत अच्छा म्यूजिकल सा माहौल रहता था पूरे सेट पे, मतलब इतने गाने हैं शो में, सिंगर्स होते थे तो उनकी जर्नी के बारे में मैं मोस्टली मैं अपना काम निकाला करता था।
हम्म।
मैं पास में जाके बैठ जाया करता, मैं पूछता था कि अच्छा कैसे करते हो, क्या बात होती है, क्योंकि मुझे मुझे मेन फोकस मेरा काला पे रहता था कि क्या करना है इनसे, जितना टाइम मिला इनसे पूछ लूं कि रियल परफॉर्मेंसेज जब होती हैं तो कैसे आप ऑडियंस को एंगेज करते हो।
हम्म।
तो बहुत ही अच्छे थे सारे। एमसी स्क्वायर तो यार एक नंबर आदमी है, मतलब मुझे मजा आ गया उसको मिलके, क्या बंदा है, मतलब बहुत फन किया।
हम्म।
और देसी देसी छोरा है, प्रॉपर फन। मिक्का पाजी के साथ, मैं मिक्का पाजी के एक बार ही घर गया था बहुत पहले, तो मैंने उनको उस दिन बोला, शूट पे मिले, मैंने कहा पाजी आप अ, पहचाना मैनू?
हम्म।
कहते नहीं। मैं कहा मैं आपके घर आया था। कहते यार जैसा तू इस टाइम पे बना हुआ है और जो मुझे सब लोग बोल रहे हैं बहुत डिफरेंस है, मैं तुझे नहीं पहचान सकता। तो उनसे मलकीत सिंह के साथ बड़ा अच्छा टाइम स्पेंड किया। जितने असीस कौर बहुत बहुत प्यारी सिंगर हैं और बहुत बढ़िया ह्यूमन बीइंग है। कोई भी कुछ किसी मतलब स्टार्टिंग में थोड़ी एंजाइटी होती है यार ये लेजेंडरी सिंगर्स हैं, ये कैसे ट्रीट करेंगे मेरे को, I am I am new, मुझे इतने लोग जानते नहीं, तो ये मुझे कैसे, तो किसी किसी की तरफ से मुझे ऐसा कुछ नहीं मिला।
hmm. हम्म। हम्म।
Everybody was sweet to me.
हम्म, क्योंकि इसके स्टार कास्ट भी बहुत बहुत अच्छी है, सारे ही मतलब के ऐसे छांट छांट के जैसे रखे होते हैं ना खुद।
हाँ जी।
कास्टिंग डायरेक्टर मुकेश छाबड़ा इसमें आए हैं, उनका एक्टिंग भी हो गया है, उनके आपने तो उनके साथ स्क्रीन भी शेयर किया ना, तो मतलब कास्टिंग तो उसकी बहुत ही शानदार है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
आपकी सिलेक्शन कैसे हुई चमक के लिए, कैसे बने आप इसका हिस्सा?
मेरा मेरा ऐसा हुआ था, मैं अ, टब्बर किया था। अगर टब्बर आपने सोनी लिव पे देखा हो, एक शो है, उसमें उसमें सोनी लिव सोनी की टीम को बहुत अच्छा लगा मेरा काम, सबको वो बोले कि यार अच्छा लगा था उस टाइम पे, अच्छे रिव्यूज आए।
हम्म, हाँ टप्पर। हम्म हम्म हम्म।
तो मैं मिजोरम में एक सीरीज शूट कर रहा था जो आज ही रिलीज हुई है,
हम्म,
अमेजोन मिनी पे रिलीज हुई है, इश्क मैं वो शूट कर रहा था।
अच्छा हाँ।
हाँ, तो मुझे रोहित सर का कॉल आया कि यार hello, I am Rohit, I am a film maker. तो मैंने कहा ठीक है। उस टाइम मुझे बहुत कॉल आ रहे थे काम के, तो मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा सर पूरा नाम? कहते रोहित जुगराज। मैंने कहा हाँ जी हाँ जी, आपका तो काम देखा हुआ है हमने।
हम्म,
तो मुझे बोले यार ऐसा ऐसा है, सोनी ने मेरा मुझे तेरा नाम रिकमेंड किया है, मैं म्यूजिकल थ्रिलर बना रहा हूँ, उसके लिए मैं प्रोटैगनिस्ट के लिए तुझे देख रहा हूँ। तो मैंने कहा सर अच्छा प्रोटैगनिस्ट है मतलब, तो और आप वेब सीरीज बना रहे हो, क्योंकि उन्होंने उन्होंने आज तक फिल्म ही बनाई हैं। तो मैंने कहा सर आप बताओ कब ऑडिशन करना है। कहते मैं तुझे मिजोरम मिलने आ जाऊंगा। मैं कहा सर मैं शूट पे मिल नहीं सकता, मेरे पास टाइम नहीं रहता इतना कि मैं मैं एक ही काम पे फोकस करना चाहता हूँ। दो दिन फोन पे एक एक घंटा बात हुई, तीसरे दिन उन्होंने मुझे कॉन्ट्रैक्ट भेजा और मैंने कॉन्ट्रैक्ट साइन करके भेज दिया।
हम्म।
कोई ऑडिशन नहीं लिया, कुछ नहीं हुआ। सोनी ने नाम दिया, उन्होंने साइन कर लिया। और मैं उन हाँ, मैं मैं उनको कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के एक महीने बाद मिला हूँ, आप ये भी सोचो।
और वो सोच रहे होंगे कि इतना शानदार कास्टिंग है मेरी, है ना।
अच्छा, तो Shooting कितना टाइम चली इसकी, कित, कितना लंबी चली शूटिंग इसकी?
हाँ, ऐसे I landed. शूटिंग हमारी टोटल 102 दिन का शूट है। और पंजाब पंजाब में रहा 55 डेज, 10-15 दिन बॉम्बे में चला, 10 दिन बीच में दिल्ली, 10 12 15 दिन बॉम्बे दिल्ली गए, और 10 दिन हमारा कनाडा में चला।
और पंजाब में कितना रहा और कनाडा का कितना?
मतलब और
अच्छा, आपको एक शूटिंग की बात बताऊं आपकी मैं, आपकी शूटिंग की बात बताऊं मैं, आपकी शूटिंग का punjab kesari के साथ भी बड़ा नाता है, आपको याद हो तो।
हाँ बताओ। मेरी शूटिंग का punjab kesari के साथ क्या है?
punjab kesari के ऑफिस आए थे आप शूटिंग करने।
ओ हाँ, वो जो सीन है, ओ, ओ नीचे जो सीन आता है, हाँ हाँ, वो चल के वो, हाँ हाँ हाँ, जहाँ जब काला,
यस, नीचे भी और हमारे जो न्यूज रूम के पास भी आप खड़े हुए हो जब आप उसका जर्नलिस्ट को ढूंढ रहा है
जब काला अपनी रिसर्च कर रहा है। हाँ, जर्नलिस्ट को ढूंढ रहा है पतंगा, हाँ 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 हाँ।
वो। तो तो वो शूटिंग वाला दिन ना, जब मुझे आपका स्क्रीनर आया ना, तो मैं स्क्रीनर देख रही थी, तो तब मैंने सोचा कि अच्छा, तब मैंने जब वो शूटिंग आई थी ना तब हम ऑफिस में ही थे, तब हमने पूछा कि कौन सी शूटिंग चल रही है, तो कहते अ, अब तब सोनी लिव वाला ऐसा कुछ उन्होंने बताया नहीं, नहीं बताया कि सीरीज आ रही है तो उसकी शूटिंग चल रही है।
हम्म।
फिर मैंने सोचा कि मैंने तब नहीं सोचा था कि मुझे परमवीर की इंटरव्यू करनी है, सोचो।
<laughs> देख लो यार, तो ये कनेक्शन होते हैं I think.
हम्म, ये कनेक्शन
देख, और इंटरव्यू बहुत अच्छा मजा आ रहा है मुझे करके, बहुत इंटरव्यू में इतना मजा नहीं आता, कहीं किसी किसी में एकदम कनेक्शन बन जाता है।
है ना, क्योंकि मुझे मुझे thank you, thank you, thank you, क्योंकि जो सीरीज है ना अ, वो एक मतलब इंटरेस्टिंग है। जब फर्स्ट एपिसोड देखते हैं ना हम, तो ऐसा लगता है कि हम और देखें देखें। म्यूजिक तो म्यूजिकल थ्रिलर है तो नो डाउट म्यूजिक तो बहुत ज्यादा शानदार है।
हम्म
मतलब जो म्यूजिक आपके म्यूजिक कंपोजर है ना, वो तो बहुत ज्यादा शानदार है।
हम्म हम्म हम्म
अच्छा, अ, इसमें ना जो अ, जैसे तारा सिंह की डेथ का सीन दिखाया है, उसमें कहीं ना कहीं जो हमें लगता है कि वो जो पंजाब के एक सिंगर रह चुके हैं उनकी उनको जोड़ा गया है, या फिर ये उनको सिर्फ एक अ, ऐसे आइडिया ले लेते हैं वो है।
हम्म। नहीं, ये किसी एक सिंगर को नहीं जोड़ा गया। अगर आपने देखा हो तो पंजाब में अ, हम चमकीला की बात कर रहे हैं आप, उनका उनको नहीं जोड़ा गया क्योंकि क्योंकि ये एक्चुअल में पंजाब में बहुत टाइम से हो रहा है और आज तक हो रहा है।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
और ये सिंगर्स का पंजाब में क्या, कनाडा में, अमेरिका में हम टूपाक का केस सुना था, ऐसे बहुत केस चलते रहते हैं। एक्चुअल में हमने वो सारे सिंगर्स के लिए शो बनाया कि this should stop, ये नहीं होना चाहिए। वही हमारे शो का मेन फोकस ही उस पे है, क्योंकि अगर आप एक इंसिडेंट लो तो एक इंसिडेंट नहीं है, बहुत इंसिडेंट कैरी किए हैं, बहुत बहुत कुछ हुआ है, अभी रिसेंटली बहुत कुछ हुआ।
हम्म हम्म
तो ये बेसिकली वही है कि artist should not be killed.
हम्म, ये यस, ये तो बात है।
हाँ, तो वही वही हमारा मुद्दा था कि उसको क्लियर करें।
अच्छा, ये ये जो सीरीज है ना, आप पंजाब से हो, पंजाब में शूटिंग की, पंजाबी इसमें जबरदस्त बोली गई है, पंजाबी बो, बोल रहे हैं, है ना?
हम्म हम्म।
तो अ, कैसा फील कर रहे थे जब आप पंजाबी पंजाब में शूटिंग कर रहे थे, पंजाबी बोल रहे थे, जो जो डायलॉग वो मन से निकल के आते हैं ना, जब जैसे मैं पंजाबी जब बोलती हूँ तो जो मन की बात होती है ना अंदर से निकलती है, वो बिल्कुल सही तरीके से निकलती है, तो कैसी फीलिंग थी वो?
हाँ हाँ।
यार जैसे अभी मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मेरी हिंदी में पंजाबी आ रही है, तो आ रही है ना, वो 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 नेचुरल है।
हाँ है ना।
When you talk to a Punjabi तो वो नेचुरल आ ही जाती है। और मैं बीच बीच में पंजाबी बोलने की कोशिश भी कर रहा हूँ और वो खुद ही आ रही है, मतलब कोशिश भी नहीं कर रहा, आ रही है।
हम्म
दूसरे इंटरव्यूज में जब पंजाबी अगला बंदा तो नहीं निकलती। तो पंजाब में शूट करना हमेशा यार अच्छा रहा है, क्योंकि पंजाब का वेदर मुझे बहुत अच्छा लगता है, खुला है, बिल्डिंग्स कम है, ओपन है, फील्ड्स हैं, अच्छे मौ-, इतने तरह के मौसम मिलते हैं।
हम्म हम्म
बॉम्बे में तो ठंड होती नहीं है, वहां पे ठंड है, गर्मी है, सर्दी है, इतने मौसम है और खाना मिलता है अच्छा। घर मेरा पंजाब में है और मुझे पता है, बीइंग अ पंजाबी, मैं इतने साल पंजाब में रहा हूँ, मुझे पता है वहाँ लोगों के साथ कैसे बातचीत करनी है, कैसे उनको हैंडल करना है।
हम्म
तो हमारे सेट पे कई बार जब कोई सिचुएशन बिगड़ जाया करती थी, ये बॉम्बे की टीम से नहीं संभलता, तो मुझे बोलते थे अरे वो काला को बुला लो यार, तो मैं जाके बोलता था ए, इदा करो, इदा नहीं, इदा करो, तो वो सब समझते थे।
हम्म हम्म
तो पंजाब में always it's a blessing Punjab में शूट करना मेरे लिए। टब्बर का भी पंजाब में हुआ था, ये भी पंजाब में हुआ, तो मजा आ रहा, मजा आता है मुझे।
हम्म। अच्छा, अ, बाकी का तो एक्टर्स का मुझे नहीं पता, लेकिन मैं मुकेश छाबड़ा पे आती हूँ। वो कास्टिंग डायरेक्टर हैं, उन्होंने तो नहीं कास्टिंग की ना आपकी? उन्होंने नहीं की है ना? लेकिन कभी ऐसा हुआ?
उन्होंने मुझे टब्बर की, हाँ, उन्होंने मुझे टब्बर की कास्टिंग की थी।
टब्बर की की थी तो अच्छा, एक एज अ कास्टिंग डायरेक्टर और एज अ को एक्टर आपने काम किया तो कौन सा ज्यादा मजेदार लगा? क्या डिफरेंस लगा, क्या अच्छा लगा आपको?
यार ऑब्वियसली ऑब्वियसली को एक्टर वो ज्यादा मजेदार हैं। कास्टिंग में जब मैं उनसे मिलता हूँ तो हाँ, जब कास्टिंग में मिलता हूँ तो वो अलग ही, वो काम के हिसाब से मुझे लगता है वो इंसान चेंज होता रहता है कि कैसे मुझे रहना है।
और उनका हम्म
कास्टिंग में जब मैं मिलता हूँ, एक बार ही मुझे याद है, मैं चमक का शूट कर रहे थे, वहां पे मुझे काले काले आके जफ्फियां, कभी कुछ, कभी बातचीत करनी, दोस्तों वाला माहौल, मुझे कहता लगता है मैं कास्टिंग डायरेक्टर हूँ।
हम्म हम्म
मैं कहा नहीं सर, मुझे तो पता नहीं, मुझे तो आइडिया ही नहीं हो रहा कि आप वही छाबड़ा हो जिनको मैं ऑफिस में मिलता हूँ। वो हुआ। उसके बाद एक दिन मैं ऑफिस में गया, सामने से आ रहे थे और मैंने कहा ह- ह- हंस के स्माइल की, हाथ आगे किया और ये मुझे देख के चले गए।
हम्म।
मैं मैं सोच रहा हूँ यार ये क्या चल रहा है, और मुझे उनका असिस्टेंट बोलता कि आ जाओ आ जाओ आ जाओ, तो मैं चला गया। फिर मैंने एक दिन फिर अगले सेट पे मुझे थोड़े दिन बाद मिले, फिर वो पूरे खुश, जफ्फियां डाल रहे हैं। मैंने कहा यार पाजी आप ऑफिस में, कहते वो मेरी काम की जगह है, वहां मेरा कैरेक्टर अलग है, यहाँ मेरा कैरेक्टर अलग है। तो ऑब्वियसली वो को एक्टर मुझे ज्यादा बढ़िया लगे।
अच्छा, इसका अ, चमक का जो अ, थोड़े से रूमर्स आते हैं हर सीरीज के रिलीज से पहले, कुछ ना कुछ तो बातें आती हैं जो आ रही है कि चमक का अ, अगला पार्ट भी हो सकता है, तो है इसमें सच्चाई कोई अगला पार्ट की?
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ हाँ, चमक अ, अभी हमने जैसे बारह एपिसोड्स हैं, पहले छह आएंगे फिर छह आएंगे। और चमक की जो स्टोरी है, अगर आप, मैंने आप वही बोला ना कि ये एक आर्टिस्ट की कहानी नहीं, ये काफी आर्ट, काफी काफी लोग इससे रिलेट करेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
तो इसके ये तीन चार सीजन्स की प्लानिंग है, कम से कम ये उसमें उसमें भी पूरा आ जाए तो अच्छा है, क्योंकि जब मैंने कॉन्ट्रैक्ट किया तो मैंने तीन सीजन का कॉन्ट्रैक्ट ही किया है।
अच्छा।
अभी एक ही सीजन बना है, वो भी है, बहुत कुछ है अभी स्टोरी में, जहां आप जाओगे तो बहुत कुछ खुल रहा है, बहुत मजा आने वाला है, मैं बता नहीं सकता।
हम्म। बहुत बहुत हाँ, ये चीज तो है क्योंकि मुझे उसमें मजेदार लग रही है तो मुझे तो।
आपने अगर चार देखे, अब अगर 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 आपने चार देखे और छह देखने के बाद जब सातवां देखोगे, सातवें में गियर अगर इसमें पांचवें गियर पे चल रही है, उसमें सीधा छठा गियर डलेगा, गियर शिफ्ट है बहुत बड़ा, अलग चीज होगी उसमें, उसमें वो मैडनेस दिखेगी।
हम्म। अच्छा। हम्म, अच्छा, काला तो बहुत अग्रेसिव दिखाया गया है ना कि अ, बाद में पंजाब आके तो फिर भी वो गुस्से पे कंट्रोल कर रहा है काला, लेकिन अ, कनाडा में तो वो गुस्से पे कंट्रोल ही नहीं कर रहा था, अ, साथ के साथ रिएक्शन देता था। तो परम अ, शांत है देखने में, तो परम ऐसे लग रहा है कि थोड़ा शांत है।
हाँ, मैं शांत हूँ बट मैं रिएक्टिव हूँ ऐसा कई बारी मुझे भी पता नहीं लगता। कई बारी जब मुझे पे ज्यादा प्रेशर आ जाए ना, ये भी करना है ये भी करना है, जब थोड़ा काम ज्यादा हो जाए एकदम से चार पांच चार पांच चीजें इकट्ठी हो जाएं, तब मेरे रिएक्शंस निकलते हैं, तब मेरा वो टाइम होता है, तब मैं काले की तरह रिएक्ट करता हूँ एकदम से गुस्से वाला। बट वो मैं पाँच दस मिनट बाद सोचता हूँ यार ये मैं क्यों कर रहा हूँ। वो आता है मेरे साथ, वो मैं अपने ऊपर काम कर रहा हूँ, वो बहुत होता है मेरे साथ।
वो वो मुझे लगता है ह्यूमन नेचर है।
और यहाँ कोई और यहाँ मेरे कोई सीन का स्ट्रेस हो, मुझे पता है ये सीन बहुत इंपॉर्टेंट सीन है यार, इसमें मुझे बिल्कुल भी अपना फोकस नहीं लाना, और अगर किसी के कारण भी मेरा फोकस हिलता है तो मैं एकदम स्नैप करता हूँ, ओ यार नहीं, तो वो एकदम से आता है।
हम्म। वो मेरे ख्याल से ह्यूमन नेचर भी है, वो हर कोई करता ही है कि जब कोई कंसंट्रेशन से कुछ कर रहा हो ना एकदम से हो तो होता ही है। अच्छा अ, पर मैं अपने पंजाबी इंडस्ट्री के बारे में क्या सोचा है, कब आ रहे हो आप पंजाबी इंडस्ट्री में?
हाँ यार, पंजाबी इंडस्ट्री में पहले मैंने मिस्टर पंजाब किया था 2015 में।
हाँ।
तो उसके बाद क्या हुआ, मिस्टर पंजाब में जीता नहीं, वहां पता नहीं क्या हुआ, जो भी है ठीक है। उसके बाद मुझे पंजाबी फिल्म के लिए एक कॉल आया था। तो उसने बंदे ने मुझे कहा था पाँच लाख, मैंने कहा ठीक है पाँच लाख मैं कर लूंगा।
हम्म।
कहता नहीं आपको अ, पाँच से इतने, पाँच से कुछ, पाँच से बीस लाख तक आपको लगाने पड़ेंगे। मैंने कहा मैनू मेरे डैडी ने एक रुपया नहीं देना। <laughs> मैं कहा तू की सब मतलब, तो एकदम से जब मुझे हुआ है, मैंने कहा यार, और मु- मुझे पता है मेरे पापा मेरे पे क्यों इन्वेस्ट करेंगे, वो कहेंगे यार चुपचाप खेती कर या वकालत कर जो करदा पिया की पुट्ठे कम्मां च पिया।
हम्म।
तो वो एकदम से आया मेरे ऊपर, तो जब तो फिर मैं तो मेरी होप टूट गई। मैंने कहा यार ये तो होगा नहीं कभी, तो बॉम्बे चलते हैं, बॉम्बे जाके अपना लाइन बनाते हैं, स्क्रैच से स्टार्ट करते हैं, थोड़े थोड़े पैसे तो घर वाले दे देंगे, एकदम इकट्ठे पैसे देने मुश्किल, मुमकिन भी नहीं है, मेरे फादर फार्मर है, कहाँ से इतने पैसे देंगे फिल्म में लगाने के लिए।
हम्म।
तो फिर अभी मुझे कुछ डायरेक्टर्स जैसे पंजाब के बहुत अच्छे लगते हैं, उसमें से एक जतिंदर मौड़ है, जिनके साथ मैं सच में मैं अच्छे डायरेक्टर के साथ मैं काम, जतिंदर मौड़ के साथ मैं काम करने के लिए पंजाबी इंडस्ट्री में बहुत इंटरेस्टेड हूँ।
हम्म।
मुझे एक बार किसी ने बताया भी था कि जतिंदर सर ने भी तेरा काम बहुत अच्छा पसंद किया है। तो वो लेकिन प्रोड्यूसर्स का चक्कर होता है पंजाबी इंडस्ट्री में, रहता है कि एक तो रिस्क लेना न्यू कमर पे बहुत डिफिकल्ट है, तो रोहित सर और सोनी का है कि उन्होंने मेरे ऊपर रिस्क ले लिया। तो मैंने कहा कि मैं मुझे अपनी वैल्यू बनाने दो, जतिंदर सर को बोलना बोलना फिर मुझे लें, फिर प्रोड्यूसर मना नहीं करेंगे।
लेकिन अब तो अ, जब चमक रिलीज होगी ना उसके बाद तो प्रोड्यूसर खुद आएंगे आपके पास।
हाँ।
ये तो आप मुझसे पूछ लो, मैं बता देती हूँ आपको अभी से।
हाँ। <laughs>
अभी तो रिलीज में टाइम है।
अरे चार एपिसोड तो मैंने नहीं देखे।
क्योंकि बहुत अच्छी है।
चार एपिसोड तो मैंने नहीं देखे।
मैंने देख लिए। <laughs> मैंने देख लिए, मेरे पास दो अभी बचे हुए हैं, मैंने देखने हैं, अभी रिव्यू लिखने तक देख दूंगी।
<laughs> हाँ, नहीं नहीं चार तो मैंने ही देखे यार। बट नहीं।
नहीं, बहुत अच्छा, बहुत बहुत शानदार है। इनफैक्ट मतलब मैं ये नहीं कह सकती कि इसकी जो कास्टिंग है ना पूरी चमक की, हर करेक्टर है ना, वो हर किरदार ही कास्टिंग मतलब बहुत शानदार हुई है।
हम्म, हम्म।
हर करेक्टर अपने आप में ना बहुत स्पेशल है, बहुत स्पेशल।
यार मैं एक चीज, ये ना ये I think ये आ, बहुत जरूरी है।
शानदार कास्टिंग है इसकी।
टब्बर के सेट पे सेम थी, हर हर सेट पे ऐसी चीज नहीं होती जो ये दो सेट्स पे मैंने स्पेशली फील की।
हम्म
तभी वो शो अच्छा भी इतना दिखता है जब सेट पे ऐसा हो। हमारा इतना अच्छा माहौल बना हुआ था, टब्बर पे पवन मल्होत्रा सर थे, सुप्रिया मैम थे, गगन था, साहिल था, इन- इतना अच्छा सब लोग एक दूसरे को पुश करते थे, ये कर, एक कुछ भी डिस्कस कर लो, कोई भी बात कर लो किसी के साथ।
हम्म
और चमक में भी वही था, मनोज पावा सर हैं, हम लोग बैठ के प- जिस दिन छुट्टी अगर पूल पे बैठ के स्विमिंग करते थे, कॉफी पिया करते थे, हम इतना एंजॉय करते थे। और I think वो जो बिहाइंड the camera chemistry होती है ना, वो कैमरा के सामने दिखती है।
हम्म हम्म हम्म।
जैसे हम इनमें से कोई भी ऐसा नहीं था कि जो अपने एटीट्यूड में बैठा रहे कि मैं तो नहीं आऊंगा जी, को- सब आया करते थे। और वो जो केमिस्ट्री कई लोग ऐसे करते हैं, बहुत लोग हैं जो अपने टशन में बैठे रहते हैं कि मैं मैं तो बहुत बड़ा नाम हूं, मैं तो नहीं आऊंगा, इस इधर कोई भी ऐसा नहीं था। तभी I think आप सबको शो अच्छा भी लग रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा परम के अब आगे कौन कौन से प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं जो हमें इस साल के एंड, अब तो यही महीना लास्ट मंथ है ना, मतलब 2024 में देखने को मिलेंगे?
हम्म। दो हजार तेईस दो हजार तेईस में ही चमक के साथ दो और रिलीज हो रहे हैं, इसी हफ्ते में तीन प्रोजेक्ट आ रहे हैं।
हम्म। ओ वाह वाह।
<laughs>
अच्छा मतलब चमक चमक के साथ साथ परम हम तीन जगह पे देखने को मिलेंगे, कौन कौन से?
एक तो एक तो जो आज रिलीज हुआ है अमेज़न मिनी पे, इश्क आपा, वो मैंने किया था जब मुझे रोहित सर का कॉल आया था मिजोरम में, मैंने आपको बताया मैं शूट कर रहा था।
मिनी पे देखी। हम्म।
वो रोमांटिक है, उसमें भी उसमें भी आप मुझे अब पहचान लोगे, काला देखने के बाद शायद नहीं पहचानते।
हाँ आपने बताया। हम्म हम्म हम्म
और सात को आ रहा है चमक, आठ को आ रहा है टीवीएफ का एक शो किया है मैंने, सपने वर्सेस एवरीवन।
हम्म हम्म। अच्छा।
उसमें मुझे आप अब भी नहीं पहचान पाओगे अब देखने के बाद भी।
टीवीएफ तो वैसे थोड़ा सा ना, मतलब टीवीएफ का तो कंटेंट बहुत शानदार होता है, तो मैं वो भी जरूर देखूंगी।
हाँ, तो शो का नाम भी वही है कि सपने, dreams versus everyone versus world versus everyone. और उसमें मैं क्लीन शेव हूँ, ऑफिस बॉय।
हाँ, ये तो ये तो उससे भी ज्यादा हैरान करने वाली बात है।
<laughs>
है ना? तो परम बहुत अच्छा अ, आप काम कर रहे हो, हम उम्मीद करते हैं कि और ज्यादा अच्छा काम करो, इसी तरह से हम मिलते रहे। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, thank you so much.
मुझे भी बहुत अच्छा लगा, thank you so much.